दोस्तों, आप सभी का वीनू इंफोटेनमेंट में एक बार फिर से स्वागत है। सूर्य पृथ्वी पर कितना विकिरण उत्सर्जित करता है? यह लगभग 400 से लेकर 700 नैनोमीटर के बीच तरंग दैर्ध्य पर एकीकृत सूर्य की ऊर्जा की कुल मात्रा है। लगभग उनचास प्रतिशत सौर विकिरण 700 नैनोमीटर से लेकर के एक मिलीमीटर के बीच अवरक्त है। उसमें से भी लगभग सात प्रतिशत अल्ट्रावायलेट की 100 से लेकर 400 मिलीमीटर के बीच रहती हैं और एक प्रतिशत से भी कम सौर विकिरण एक्सरे, गामा रे किरणें और रेडियो तरंगों के रूप में उत्सर्जित होता है। सूर्य से चार प्रकार के विकिरण क्या हैं? सौर विकिरण में सबसे पहला जो है वह दृश्यमान प्रकाश, दूसरा जो है वो पराबैंगनी प्रकाश, तीसरा जो है वह अवरक्त, चौथा जो है वो रेडियो तरंगे, एक्सरे और गामा रे, इस तरह की किरणें शामिल हैं। सूर्य से आने वाली सारी विकिरण जो है उसका लगभग सत्तर प्रतिशत जो है वह पृथ्वी के ऊपर बने विभिन्न लेयरों के द्वारा, जिसको हम एटमॉस्फेयर कहते हैं, तथा अर्थ के सरफेस यानी धरती की जो सतह है उसके द्वारा शोषित कर ली जाती हैं, जबकि 30 प्रतिशत विकिरण जो है वह फिर से एटमॉस्फेयर में ही वापस हो जाता है। ऊर्जा के दृष्टिकोण से अगर देखें तो गामा किरणों में सबसे अधिक ऊर्जा और सबसे कम तरंग दैर्ध्य होती है। इसके बाद एक्सरे, पराबैंगनी प्रकाश, दृश्य प्रकाश, अवरक्त विकिरण और माइक्रोवेव विकिरण आते हैं और सबसे अंत में जो आते हैं वो है रेडियो तरंग, जिसमें कि सबसे कम ऊर्जा और सबसे लंबी तरंग दैर्ध्य होती हैं। पृथ्वी के वायुमंडल में चार प्राथमिक परतें होती हैं, जो क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मेसोस्फीयर और थर्मोस्फीयर होती हैं। ये परतें हमें हानिकारक विकिरणों को अवशोषित करके हमारे ग्रह की रक्षा करते हैं। इन ग्रहों को, इन एटमॉस्फेरिक लेयर्स को हम ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मेसोस्फीयर और थर्मोस्फीयर के नाम से भी जानते हैं। इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण परत है वो है स्ट्रेटोस्फीयर, जहाँ की ओजोन हमें मिलता है, जो कि हमें इन विकिरणों से सबसे ज़्यादा सुरक्षा करती हैं। इन विकिरणों से कभी-कभी तो कैंसर तक की बीमारी हो जाती है। इस हिसाब से आप समझ सकते हैं कि ओजोन कितना महत्वपूर्ण लेयर है। यह 15 किलोमीटर से शुरू होकर के, मीन्स धरती के सतह से 15 किलोमीटर की ऊंचाई से शुरू होकर के 30 किलोमीटर की ऊंचाई तक जाती हैं, यानी लगभग 15 किलोमीटर मोटी यह परत है, जो कि सूर्य के विकिरण को रोकने में सबसे ज़्यादा कारगर है। और यह ओजोन का जो लेयर बना है वो धरती पे उगे पेड़ पौधों के द्वारा उत्सर्जित ऑक्सीजन ही धीरे-धीरे ओजोन बन करके यहाँ एक लेयर क्रिएट किया है। तो आज हम जिस तरह से अंधाधुंध पेड़ों को और काटते जा रहे हैं और फैक्ट्री को लगाते जा रहे हैं, उस लिहाज से कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और क्लोरोफ्लोरोकार्बन का हवा में उत्सर्जन होता है, जो कि हमारे ओजोन के लेयर पे काफ़ी दबाव डालता है। तो इस हिसाब से आइए हम सभी पेड़ पौधे लगाएं और अपने को ऑक्सीजन तो लेकर के स्वस्थ रहें ही, साथ-साथ विकिरण से बचने का भी प्रयास करें। धन्यवाद।